लोकोक्तियाँ। लोगों, लोक द्वारा कही गई उक्तियाँ अर्थात कथन लोकोक्तियाँ कहलाती हैं। ये स्वयं में पूरा वाक्य होती हैं। गुरुजी, मुझे पढ़ाई लिखाई कुछ समझ में नहीं आ रही है। यह तो वही बात हुई, काला अक्षर भैंस बराबर। हुजूर, मुझे माफ कर दीजिए। चलो हवालात, जैसी करनी वैसी भरनी। पहले चित्र में छात्र को पढ़ाने के बाद भी कुछ पढ़ाई लिखाई नहीं समझ रही है। तो यहाँ काला अक्षर भैंस बराबर लोकोक्ति उसकी निरक्षरता को दर्शाती है। दूसरे चित्र में चोर के कैद होने से जैसी करनी वैसी भरनी लोकोक्ति सही है। बच्चों, ऊपर दिए गए चित्रों में लिखी गई लोकोक्तियाँ हम बिना किसी मदद के समझ सकते हैं, क्योंकि लोकोक्तियाँ अपना अर्थ प्रकट करने में सफल होती हैं। लोकोक्तियाँ पूरे वाक्य के रूप में होती हैं। स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होने वाली लोगों द्वारा कही गई उक्ति लोकोक्ति कहलाती है। ध्यान देने योग्य बातें। लोकोक्ति मुहावरे की तरह अपने मूल नहीं छोड़ती। वाक्य में प्रयोग करने पर इनका अर्थ जैसा का वैसा बना रहता है, क्योंकि लोकोक्ति सामान्य अर्थ को दर्शाती है। लोकोक्ति सामाजिक जीवन के अनुभव के आधार पर बनती है और इनका प्रयोग अधिकतर अपनी बात की पुष्टि करने या उपदेश देने के उद्देश्य से किया जाता है। लोकोक्तियों का अर्थ तथा वाक्य प्रयोग। एक अनार सौ बीमार। वस्तु एक, चाहने वाले अनेक। वाक्य। लिपि के एक रिक्त पद के लिए सैकड़ों आवेदन आ चुके हैं। इसे ही कहा जाता है एक अनार सौ बीमार। आम के आम गुठलियों के दाम। आम। दुगना लाभ। पढ़ाई के लिए खरीदी पुस्तकें मैंने सफल होने के बाद आधे दामों में बेच भी डाली। इसे ही कहते हैं आम के आम गुठलियों के दाम। चोर चोर मौसेरे भाई, एक जैसे स्वभाव वाले लोगों की मित्रता। राजनीति में कुछ असामाजिक तत्वों के कारण अपराध और राजनीति दोनों चोर चोर मौसेरे भाई लगते हैं। एक पंथ दो काज, एक काम से दोहरा लाभ। मालती को गरीब बच्चों को पढ़ाकर प्रसिद्धि भी मिल गई और समाज सेवा करने के लिए इनाम भी मिल गया। इसे कहते हैं एक पंथ दो काज। अंधे के हाथ बटेर लगना, बिना परिश्रम के सफलता मिल जाना। रोहन घर में पढ़ाई नहीं करता, फिर भी कक्षा में प्रथम आता है। सच है, अंधे के हाथ बटेर लग गई। अंधों में काना राजा, गुणहीन लोगों में थोड़े गुणों वाला व्यक्ति बहुत गुणवान माना जाता है। कक्षा के 40 विद्यार्थियों में केवल राम को पहाड़े याद हो पाने के कारण वह अंधों में काना राजा बन बैठा है।
दूध का दूध पानी का पानी, सही न्याय करना। राजेश ने भोले भाले विजय को चोरी के झूठे मुकदमे में फंसा दिया था, पर न्यायाधीश ने विजय को बरी कर दूध का दूध पानी का पानी कर दिया। धोबी का कुत्ता घर का न घाट का, कहीं का भी ना रहना। राकेश ने नई नौकरी के लालच में पुरानी नौकरी छोड़ दी, पर उसे नई नौकरी नहीं मिली और पुरानी भी छूट गई। इसे कहते हैं धोबी का कुत्ता घर का न घाट का। घर का भेदी लंका ढाए, आपस की फूट से हानि होना। तुम पड़ोसियों को घर की बात बताकर अपना ही नुकसान कर रही हो, बाद में पता चलेगा घर का भेदी लंका ढाए। मुंह में राम बगल में छुरी, ऊपर से मित्र अंदर से कपटी। श्याम सहायता करने की बड़ी बड़ी बातें करता था, मगर सहायता मांगने पर सहायता करने से मना कर दिया। इसे कहते हैं मुंह में राम बगल में छुरी। अंधा क्या चाहे दो आंखें, मनचाही वस्तु प्राप्त करने की लालसा। मेरी बेटे के लिए कोई योग्य वधू मिल जाए बस, अंधा के चाहे दो आंखें। अपनी करनी पार उतरनी, स्वयं कार्य करने से ही सफलता मिलती है। परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए स्वयं ही पढ़ना होगा। किसी ने ठीक ही कहा है, अपनी करनी पार उतरनी। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। समय निकल जाने पर पछताने से क्या लाभ। पहले तो तुमने ठीक प्रकार से नौकरी नहीं की, अब मालिक ने निकाल दिया तो पछता क्यों रहे हो। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। ओस के चाटे प्यास नहीं बुझती, कम वस्तु से काम नहीं चलता। आज के ज़माने में कोई चपरासी के पद पर नौकरी करके अपने बाल बच्चों का ठीक ढंग से भरण पोषण नहीं कर सकता है। ठीक ही है, ओस के चाटे प्यास नहीं बुझती। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, बहानेबाजी करना। सुनील को गाना तो आता नहीं है और कह रहा है कि मेरा गला खराब है। यह तो नाच न जाने आंगन टेढ़ा वाली बात हुई। काला अक्षर भैंस बराबर, अनपढ़ व्यक्ति। नेहा के लिए काला अक्षर भैंस बराबर है, पर वह बहुत ही समझदार और शालीन लड़की है। खोदा पहाड़ निकली चूहिया, अधिक परिश्रम करने पर भी कम लाभ। दो महीने से सोने के लालच में सारे घर को खोद डाला, लेकिन मिला मात्र चांदी का एक सिक्का। इसे कहते हैं खोदा पहाड़ निकली चूहिया। जैसी करनी वैसी भरनी, कार्य के अनुसार फल प्राप्त करना। सीमा और मीना साथ साथ रहती थी। सीमा ने वर्ष भर पढ़ाई की और सफलता पाई। मीना ने वर्ष भर टीवी देखा और असफल हो गई। सच ही है, जैसी करनी वैसी भरनी। थोथा चना बाजे घना, वास्तविकता से अधिक दिखावा करना। रामलाल के पास ना तो कोई डिग्री है और ना ही नौकरी, फिर भी ढींगे हाँकता है। यह तो वही बात हुई, थोथा चना बाजे घना। घर की मुर्गी दाल बराबर, घर की वस्तु को बहुत अधिक महत्व न देना। राजेश की बहन को हिंदी की अच्छी जानकारी है, पर वह कुछ संदेह होने पर अपने विद्यालय के अध्यापक को ही फोन करता है। उसके लिए घर की मुर्गी दाल बराबर है। हमने सीखा स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होने वाली लोगों द्वारा कही गई उक्ति लोकोक्ति।